Jai Hind दोस्तों, मैं दीपेंद्र कुमार द्विवेदी हाजिर हूँ अपनी नई वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, मेरे चैनल का नाम है ncc mirror, जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले कर लीजिए सब्सक्राइब। दोस्तों, तो आज से मैं नया चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूँ जिसका नाम है कवायद ड्रिल। ठीक है दोस्तों, ड्रिल part 1 है ये दोस्तों। तो मैं आपको इस वीडियो में क्या-क्या बताने वाला हूँ। नंबर एक, ड्रिल की परिभाषा। नंबर दो, drill ke prakar. नंबर तीन, ड्रिल के सिद्धांत। नंबर चार, drill ke uddeshya. नंबर पाँच, drill ki buri aadatein. और नंबर छः, ड्रिल में जाने से पहले ध्यान रखने वाली बातें। ठीक है दोस्तों, तो ये मैं आपको आज वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, मैं NCC के एग्ज़ाम में ए ग्रेड की हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं, चाहे आपका ए बी सी कोई सा भी सर्टिफिकेट हो। बट उसके लिए दोस्तों आपको मेरी वीडियो को देखना होगा और उससे नोट्स आपको, मतलब नोट्स तो नहीं बनाने होंगे, बट हाँ उसको आपको देख करके उसका नॉलेज इकट्ठा करना होगा। और एग्जाम से पहले मैं आपको नोट्स भी अवेलेबल कराऊंगा और लास्ट ईयर के पेपर भी सॉल्व कराऊंगा। दोस्तों, मैं आपकी ए ग्रेड की फुल गारंटी लूँगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। दोस्तों, बात आती है ड्रिल की। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले प्रशिक्षण में आज्ञाकारिता का भाव पैदा करना, शरीर में फुर्ती लाना, ठीक ढंग से कपड़े पहनना, आत्मबल बढ़ाना, मिलजुल कर कार्य करना, अनुशासन तथा शरीर व दिमाग के तालमेल को सुदृढ़ करने हेतु जवानों को ड्रिल कराई जाती है। सर्वप्रथम फौज के अंदर ड्रिल की सिखलाई जर्मनी के जनरल डॉल ने सोलह सौ छियासठ ईस्वी में की थी। ठीक है दोस्तों, तो आपके अंदर NCC में जो ड्रिल कराया जाता है उसका उद्देश्य क्या होता है? आज्ञाकारिता, मतलब कि सीनियर की बात को मानना, शरीर में फुर्ती लाना, सही तरीके से कपड़े पहनना सिखाना, मिलजुल कर कार्य करने की भावना, ये सब चीज़ें। और आपके जो कोऑर्डिनेशन करना, मतलब कि हाथों का कार्य करना और पैरों का कार्य करने के साथ साथ शाउटिंग जो होती है मैच कराने के लिए आपको ड्रिल कराई जाती है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों ड्रिल की परिभाषा की। किसी प्रोसीजर को क्रमवार किसी प्रोसीजर को क्रमवार और उचित तरीके से अनुकरण करने की कार्रवाई को ड्रिल कहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसको हम दूसरी भाषा में अगर समझना चाहें तो बोलेंगे किसी कार्य को सही क्रम से करना तथा उचित समय पर करना ड्रिल कहलाता है दोस्तों। मतलब कि दोस्तों आपको ड्रिल ये सिखाता है कि काम को किस ढंग से करना है, उसके करने का तरीका और करने का समय, ये सब चीज़ें आपको ड्रिल के अंदर सिखाई जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों drill ke prakar. दोस्तों ड्रिल दो प्रकार की होती है। नंबर एक open drill, नंबर दो close drill. Open drill यह फील्ड एरिया में की जाती है और close drill यह शांति क्षेत्र में रहते हुए परेड ग्राउंड में की जाती है। open drill के बारे में बता दूं दोस्तों, ये युद्ध के मैदान में की जाती है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं close drill की, तो यह शांति के क्षेत्र में रहते हुए परेड ग्राउंड में की जाती है दोस्तों। अब बात करते हैं close drill में अंदर की थोड़ा पार्ट्स। तो दोस्तों उससे पहले हम जान लेते हैं ड्रिल के सिद्धांत। दोस्तों ड्रिल के सिद्धांत क्या है? शरीर में फुर्ती, मैंने आपको अभी बताया ही था, स्थिरता, ठीक है दोस्तों, और मिलजुल कर कार्य करना यानी कोऑर्डिनेशन, मैंने आपको बताया ही था दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करते हैं drill ke uddeshya, एम्स ऑफ ड्रिल। तो दोस्तों यही मैं आपको अभी बता रहा था कि drill ke uddeshya क्या है। कैडेट के अंदर अनुशासन की भावना पैदा करना, कैडेट की ड्रेस पहनना तथा चलना फिरना सिखाना, मैंने अभी आपको बताया था। कैडेट में मिलजुल कर कार्य करने तथा हुक्म मानने का आदत डालना, या दोस्तों इसको फौजी की भाषा में बोलते हैं हुक्म मानने का मादा रखना, मादा पैदा करना। ठीक है दोस्तों, कैडेट को कंट्रोल कमांड सिखाना। ठीक है दोस्तों, कैडेट में फुर्ती तथा आत्मबल का विकास करना ड्रिल अनुशासन की बुनियाद है दोस्तों। ठीक है, मतलब ड्रिल के लिए अनुशासन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब दोस्तों बात करते हैं drill की बुरी आदतों की। तो दोस्तों ड्रिल की जो बुरी आदतें होती हैं वही होती हैं ड्रिल की बुरी आदत, अनावश्यक हरकत करना, आँखों का घुमाना, पाँव को घसीट कर चलना, एड़ियों का टकराना और बूट के अंदर उंगलियों की हरकत करना दोस्तों। तो ये ये मतलब आपकी ड्रिल के अंदर बुरी आदत। जैसे आप सावधान की पोजीशन में खड़े हैं उस टाइम आप अनावश्यक हरकत नहीं कर सकते, आँख को नहीं घुमा सकते, पाँव को घसीट कर ड्रिल में नहीं चलना चाहिए। ये सब आपकी बुरी आदतें होती हैं ड्रिल में, जो आपकी ड्रिल को बेकार करती हैं और आपके प्रैक्टिकल में नंबर भी कट सकते हैं जब आपका ड्रिल का प्रैक्टिकल होगा। तो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। दोस्तों कैडेट को ड्रिल में जाने से पहले निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। ड्रेस साफ तथा कलफ लगी हुई होनी चाहिए, मतलब कि प्रेस लगी हुई होनी चाहिए दोस्तों। ठीक है, कमीज़ तथा पैंट की सभी बटनें लगी हों तथा एक रंग की हो, मतलब कि दोस्तों आपका ऐसा नहीं कि वर्दी का एक बटन दूसरे कलर का हो एक दूसरा हो, सभी चीज़ें मैचिंग की, पूरा ड्रेसअप आपका बढ़िया होना चाहिए। ड्रेस ना अधिक ढीली हो ना अधिक चुस्त हो, जूतों पर चमकती हुई पॉलिश हो तथा फीते मुड़े ना हो और ठीक ढंग से बंधे हो दोस्तों। बेल्ट रंगी हो तथा उस पर पीतल पर ब्रास्को की पॉलिश हुई हो, बेल्ट ढीली ना बंधी हो। ठीक है दोस्तों, सिर के बाल कटे हो, ये बॉयज़ के लिए है दोस्तों। ठीक है, ड्रिल में जाने से पहले दाढ़ी बनाना आवश्यक है दोस्तों, ये कंडीशन बॉयज़ के लिए अलाउड होती है। ठीक है, अब बात करते हैं टोपी सिर पर ठीक ढंग से हो। ठीक है दोस्तों, मतलब कि जो आपकी बैरें हैं वो आपके ठीक ढंग से होनी चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसी में कुछ तो ये देखिएगा दोस्तों, टोपी जो सही तरीके की लगती है वो इस तरीके से लगती है बहरे। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं, ये पहले एनसीसी का बता रखा है, पहले एनसीसी में स्टार मिलते थे बट अब नहीं मिलते, तो अब इसको हम देते हैं कार्ड दोस्तों। बट ये देखिएगा दोस्तों, जूते बांधने का तरीका, जूते सही ढंग से बंधे होने चाहिए। और दोस्तों दोनों तरफ के जो फीते होते हैं वो आपके अंदर की साइड होने चाहिए, मतलब कि आपका नॉर्मल फीते पड़े हुए हैं, फिर यहाँ से ऐसे करके घूम के जाएगा इधर। ठीक है दोस्तों, और ये वाला यहाँ अंदर साइड में इसमें लगेगा गांठ यहाँ पर। तो दोस्तों ये चीज़ों को आपका ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों आज की वीडियो ज़्यादा बड़ी तो नहीं हुई है, बट हाँ आज मैंने आपको काफ़ी हद तक ड्रिल के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। Jai Hind दोस्तों।